स्वप्नमयी भाग दो। एक शाम को अलका ने अचानक से आकर लेखक से कहा, मैं बाहर जा रही हूँ। इस पर लेखक ने अचक्कर पूछा, अचक्कर मतलब संकोच और दुविधा में, कहाँ जा रही हो? तब उसने कहा, घूमने के लिए। लेखक ने फिर जानना चाहा, लेकिन कहाँ? तो वह बोली कि कहीं भी जा सकती हूँ, अभी कुछ सोचा नहीं है। यह सुनकर लेखक को आश्चर्य हुआ, इसलिए उसने मुस्कुराकर कहा, कोई और पागलपन सूझा है क्या? तब अलका ने भी मुस्कुराकर जवाब दिया, पागल तो मैं हूँ, लेकिन मेरे इस पागलपन के पीछे एक योजना है। और ऐसा कहकर वो गंभीर हो गई, जैसे वह कहना चाहती हो कि तुम मुझे जितना पागल समझते हो उतनी मैं हूँ नहीं, मैं जो कर रही हूँ वह बिल्कुल ठीक है। लेखक ने उसका कुछ कुछ मतलब समझा और बोला, ठीक है अलका, लेकिन फिर भी तुम जाना कहाँ चाहती हो? तब अलका ने एकाएक बोला, जिधर तुम चाहो। लेखक ने कहा, मैं? अलका ने कहा, हाँ तुम। तब लेखक ने कहा, लेकिन इस शरद ऋतु में कहाँ चलना होगा, यह भी तो समझ में नहीं आता। फिर मैं निठल्ला तो हूँ नहीं। निठल्ला मतलब बिना काम का। तब अलका ने कहा, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। इस पर लेखक ने कहा, वह तो बहुत पहले छोड़ चुका हूँ। तब अलका ने हंसकर कहा, तो फिर कोई चिंता नहीं, कहने आई थी कह चुकी। और सचमुच सवेरे उठकर देखा तो अलका की तैयारी संपूर्ण थी। आज तक वह कभी अकेले नहीं गई थी, इसलिए आश्चर्य हुआ और लेखक को अच्छा भी नहीं लगा। इसलिए उसने पति के अधिकार का प्रयोग करते हुए कहा, अलका, यह पागलपन नहीं चलेगा, तुम नहीं जाओगी। हठात अलका का मुंह पीला पड़ गया। हठात मतलब जिद से, जबरदस्ती। मुंह पीला पड़ना मतलब घबरा जाना, भय या चिंता होना। जिद से अलका का चेहरा पीला पड़ गया, यानी भय और चिंता से व्याप्त हो गया। बोली, तुम कह रहे हो? एकाएक लेखक को जवाब देते नहीं बना और उसे लगा जैसे वह कुछ प्रश्न कर रही हो, जिससे वह घबरा गया। तब अलका बोली, मैं नारी हूँ ना, यह तो ठीक है, पर माँ भी तो हूँ। नारी अबला हो सकती है, पर माँ अबला नहीं होती। अबला मतलब बिना बल के। इसलिए मेरा निवेदन है कि मुझ पर विश्वास करो। इन शब्दों में करुणा, करुणा मतलब दया, रहम। इन शब्दों में ऐसी करुणा, ऐसा विश्वास, ऐसा सहज भाव था कि लेखक पानी पानी हो गया। पानी पानी होना मतलब लज्जित होना या शर्मिंदा होना। तब लेखक ने कहा, अलका, तुम्हारा अविश्वास करूँगा यह तो कभी न सोचा था, लेकिन हमारे मन की इच्छा ही तो सब कुछ नहीं है। जिस समाज में हम रहते हैं उसकी ओर भी तो देखना होता है। न चाहे तो भी यह दृष्टि में रहा ही है, न रहे तो मुझे अंधा बनना पड़ेगा। अलका कुछ सोच में पड़ गई, लेकिन वह सोच क्षण के एक छोटे से भाग के लिए थी। तुमसे बहस नहीं करूँगी, बहस तो परायों से होती है, लेकिन हाथ जोड़कर इतना निवेदन जरूर करूँगी कि समाज की सीमा नहीं है। तुम एक सीमित समाज को देख रहे हो, मैं जिस समाज को देख रही हूँ वह आज है नहीं, लेकिन आने वाला है। इसलिए कहती हूँ मुझे रोको मत। तुमसे दूर हटकर तो मैं कुछ कर न सकूँगी। जो कुछ कर रही हूँ वह यह जानकर कर रही हूँ कि तुम सदा मेरे साथ हो। यह सब सुनकर लेखक का गला रुंध गया। गला रुंधना मतलब भावुकता के कारण बोल ना पाना। इतना कच्चा तो मैं कभी नहीं था। कच्चा होना मतलब किसी विद्या हुनर में निपुण न होना। लेखक को लगा कि वह इतना कमज़ोर तो या इतना अपरिपक्व तो नहीं था, लेकिन सामने खड़ी वह नारी उसे पिघला रही थी। तब लेखक ने मन ही मन कहा, अच्छा माँ, तुम तो निर्मात्री हो, तुम जो चाहोगी वही होगा। लेखक फिर बोला, अलका, अब मैं कुछ नहीं कहूँगा। और अलका चली गई और साथ में किसी को भी नहीं लिया। लेकिन यह सौभाग्य की बात थी कि उस समय लेखक की माँ देश गई हुई थी। लेखक का छोटा भाई भी बाहर था और उसने हाल ही में विवाह किया था। यह भी अंतर प्रांतीय विवाह था। अंतर प्रांतीय विवाह मतलब दो प्रांत के बीच में होने वाला विवाह। उत्तर प्रदेश की एक कायस्थ कन्या, कायस्थ मतलब ब्राह्मण, तो उसके छोटे भाई ने जिस कन्या से विवाह किया था वह ब्राह्मण थी और उत्तर प्रदेश में रहने वाली थी। उसको जीवन संग।